हेलो एवरीवन, मेरा नाम शिवांग है और आज हम बात करने वाले एक नए बिजनेस आइडिया के बारे में, जो कि है एक स्लीपर मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस। इस बिजनेस के बारे में बात करने से पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि एक्चुअल में स्लीपर मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस कहते किसको हैं। जैसे कि हम सभी लोग जानते हैं, हमारे देश में हर व्यक्ति हर प्रकार की चप्पलें पहनता है। स्लीपर का मतलब होता है चप्पल, ठीक है ना। चाहे वो व्यक्ति अमीर हो या गरीब, सबको स्लीपर की ज़रूरत होती है। ज़्यादातर लोग स्लीपर घरों में यूज़ करते हैं और आजकल तो मार्केट में भी बहुत ही अच्छे अच्छे और स्टाइलिश स्टाइलिश स्लीपर आ चुके हैं। आपने टीवी पर बहुत बार देखा होगा बॉलीवुड स्टार्स को स्लीपर का ऐड करते हुए। जी हाँ, स्लीपर। आज हम इसी बिजनेस के बारे में बात करने वाले हैं। स्लीपर मैन्युफैक्चरिंग वो बिजनेस होते हैं जो कि लोगों के लिए स्लीपर्स बनाते हैं डिफरेंट डिफरेंट साइजेस में। तो हम इसी बिजनेस के बारे में बात करने वाले हैं। तो इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि आप इस बिजनेस को ओपन करने के लिए कौन-कौन से आपको इक्विपमेंट्स की ज़रूरत होगी, आप इस बिजनेस को ओपन करने के लिए कितना इन्वेस्टमेंट करने वाले हो और साथ ही साथ इस बिजनेस की मार्केटिंग कैसे करोगे और इस बिजनेस में कितना प्रॉफिट होने वाला है। हम इन सभी टॉपिक्स पर बहुत ही डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं स्लीपर मेकिंग का बिजनेस कैसे शुरू करें। पहले तो हम लोग ये जान लेते हैं कि स्लीपर बनता कैसे है। देखो, पहले तो आपको डाई लेना होगा। डाई मतलब डिफरेंट डिफरेंट साइजेस के डाई मार्केट में अवेलेबल हैं, वो आपको खरीदने होंगे। डाई लेने के बाद आपको स्लीपर की सीट मिल जाएगी। सीट कहाँ से लेंगे आप? इंडिया मार्ट से इजीली अवेलेबल हो जाएगा सीट। मतलब कि जो स्लीपर सीट होता है वो रबड़ की मोटी शीट होती है जिसको हम लोग उस डाई पे रख कर कट करते हैं, ठीक है ना। अब शीट हो गया आपके पास और डाई भी हो गया। फिर उसी डाई से उस स्लीपर की शीट को रख कर कट करना है, किससे? कटिंग सोल मशीन से, स्लीपर कटिंग सोल मशीन से। उसके बाद जो भी आपके पास पीस आएंगे उसको आप ग्राइंड कीजिए, मतलब उसकी फिनिशिंग में लाइए। और जब आप डाई उस पर लगाओगे तो उस पर कुछ मार्क हो जाएंगे जहां पर आप अपने स्लीपर्स की स्ट्रैप्स को लगाएंगे। स्ट्रैप्स मतलब फीते जो होते हैं उसको आप लगाएंगे। उस जगह को मार्क कर लीजिए। उसके बाद उस जगह पे आपको उसको ड्रिल करना होगा। उसके लिए भी आपको स्लीपर की ड्रिल्ड मशीन आती है, उसको आपको लेना पड़ेगा। उसको ड्रिल करने के बाद आपको वो जो स्ट्रैप्स है उसको उसमें सेट करना होगा। उसके लिए भी स्लीपर का स्ट्रैप्स का फिटर मशीन आता है जो कि उसमें सेट करने में आसानी करता है, मतलब मदद करता है। तो यहाँ तक जो आपका स्लीपर है वो बनके रेडी हो चुका है। लेकिन अगर आपकी जो स्लीपर सीट है वो डिज़ाइनेबल नहीं है तो आप इसकी स्क्रीनिंग और प्रिंटिंग भी करवा सकते हैं, उसके लिए भी अलग से मशीन। लेकिन अगर आपकी सीट डिज़ाइनिंग वाली है तो आपको इस प्रोसेस की, इस मशीन की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अब यहाँ पर आपका जो स्लीपर है वो रेडी हो चुका है। अब बारी है इसको पैक करके सेल करने की, ठीक है ना। अब बात करते हैं आप पैकेजिंग कैसे करोगे। देखो, पैकेजिंग अगर आप इस बिजनेस को बहुत ही स्मॉल लेवल पर कर रहे हो तो आपको जेनरिक बॉक्स ही ऑर्डर करने चाहिए। लेकिन अगर आप इस बिजनेस को बड़े लेवल या फिर मीडियम लेवल पर कर रहे हो, आपकी खुद की कंपनी रजिस्टर्ड है, तो आपको अपने ब्रांड के कर्टन्स या फिर बॉक्सेस को बनवाना चाहिए, उस पर आपको पैक करके सेल करना चाहिए।
अब बात करते हैं ये बनाएगा कौन, इसके लिए भी कॉन्ट्रैक्टर होते हैं मार्केट में, आप उनसे पता कर लीजिए ताकि आपको ही सारा काम ना करना पड़े। तो ये होगी बात स्लीपर बनता कैसे है और आप उसको पैक कैसे करोगे, ठीक है ना। आपने कुछ बातों का बहुत ही ध्यान दिया होगा। एक तो स्लीपर की शीट को कट करने के लिए सोल कटर आता है, जिसको हम लोग कहते हैं स्लीपर सोल कटिंग मशीन, जो कि लगभग आपको डेढ़ लाख तक तो मिल ही जाएगा। आप इसको इंडिया मार्ट से भी ले सकते हैं या फिर अमेजोन से भी ले सकते हैं। उसके बाद स्लीपर में ड्रिल करने के लिए आपको स्लीपर की ड्रिल मशीन लेनी होगी, वो भी लगभग बीस हज़ार तक आ जाएगा। साथ ही साथ आपको स्लीपर स्ट्रैप फिटिंग मशीन भी लेनी होगी, जिसकी मदद से आप अपने स्लीपर में स्ट्रैप्स को फिट कर लोगे। एक अब जब स्लीपर बन के रेडी हो गया तो उसको फिनिशिंग के लिए आपको ग्राइंडर चाहिए, ठीक है ना, वो ग्राइंडर आपको लेना होगा। साथ ही साथ जो डाई आपको ज़रूरत है स्लीपर बनाने के लिए वो तो ज़रूरी है, वो तो कंपलसरी होगा ही होगा। तो ये बेसिक चीज़ें हैं जो कि आपको इस बिज़नेस के लिए रिक्वायरमेंट होगा, इसके बिना आप इस बिज़नेस को नहीं रन कर सकते। तो अब हम बात करते हैं raise money to start this business. इस बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए आपके पास पैसे कहाँ से आएंगे? देखो, पैसे रेज करने के लिए सिर्फ दो तरीके होते हैं, एक होता है डेप्ट, दूसरा होता है इक्विटी। डेप्ट का मतलब होता है उधारी। हम अपने फैमिली फ्रेंड्स से पैसे लेकर अपने बिजनेस को रन करते हैं तो वो होता है उधारी, ठीक है ना। बिजनेस से लोन ले लेते हैं, बैंक से लोन ले लेते हैं बिजनेस के लिए, तो वो भी होता है डेप्ट के रूप में, मतलब वो भी होता है उधारी। लेकिन दूसरा भी फॉर्म है जो कि होता है इक्विटी। इक्विटी में क्या होता है, इक्विटी में आपके बिजनेस के जो शेयर्स होते हैं वो बढ़ जाते हैं। जैसे कि अगर मैं इस बिज़नेस को शुरू करने वाला हूँ या फिर करना चाहता हूँ तो मैं किसी एक ऐसे व्यक्ति के साथ पार्टनरशिप कर लूँगा जो कि इस बिज़नेस में इन्वेस्ट भी करेगा और वो इस बिज़नेस के लिए रिस्पॉन्सिबल भी रहेगा, ठीक है ना। तो वो होता है इक्विटी। ऐसे ही काम करता है इन्वेस्टर, या फिर मैं एक ऐसे इन्वेस्टर को ढूंढूं जो हमारे बिजनेस में इन्वेस्ट करने के लिए रेडी हो जाए और वो मंथली अपने शेयर्स के हिसाब से डिविडेंड भी ले जाए और प्रॉफिट में भी हिस्सा ले जाए। तो ये हो गई बात इक्विटी के बारे में, आप पैसे रेज कैसे करोगे। तो अब बात करते हैं इस बिज़नेस को शुरू करने के लिए आपको कौन-कौन से रजिस्ट्रेशन और लाइसेंसेस की ज़रूरत पड़ेगी। देखो, अगर आप इस बिज़नेस को बहुत ही स्मॉल लेवल पे स्टार्ट करने वाले हैं तो इस बिज़नेस के लिए कोई भी रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं होने वाली है। लेकिन अगर आप इस बिज़नेस को मीडियम या फिर लार्ज लेवल पर शुरू करने वाले हैं तो आपको अपने बिज़नेस का रजिस्ट्रेशन कराना होगा आरओसी के साथ, चाहे तो प्रोप्राइटरशिप फर्म में या फिर पार्टनरशिप फर्म में या फिर लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप फर्म में या फिर वन पर्सन कंपनी में या फिर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में। इन पांचों में से आप किसी एक में भी अपने बिजनेस को रजिस्टर करा सकते हो। साथ ही साथ आपके बिजनेस के लिए जीएसटी कंपलसरी हो जाएगा अगर आपका बिजनेस 12 लाख से ऊपर का टर्नओवर जनरेट करता है तो। और अगर आप अपनी शॉप ओपन करने वाले हो तो आपको शॉप एस्टेब्लिशमेंट एक्ट के तहत लाइसेंस लेना होगा।
ट्रेड लाइसेंस लेना होगा और भी जो बिजनेस डॉक्यूमेंट होते हैं वो आपको कंप्लीट कराने होंगे। लेकिन अगर आप इस बिजनेस को बहुत ही स्मॉल लेवल पर भी स्टार्ट करने वाले हो तो आपको एमएसएमई का रजिस्ट्रेशन कराना होगा और आपके अपने ब्रांड का नाम भी रजिस्टर कराना होगा आईएसआई के अंदर। साथ ही साथ आपके बिजनेस का करंट अकाउंट भी खुलवाना होगा, पैन कार्ड भी आपको अपने बिजनेस का जनरेट करवाना होगा, ठीक है ना। तो ये सब कुछ बेसिक डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि ज़रूरत पड़ेंगी अगर आप इस बिज़नेस को बहुत ही स्मॉल लेवल पर भी स्टार्ट करने वाले हैं तो। तो अब बात करते हैं location for your office. Location का मतलब क्या होता है? लोकेशन का मतलब होता है ऐसा जगह जहां पर आपका कस्टमर अवेलेबल हो, ट्रांसपोर्ट अवेलेबल हो और वो मार्केट प्लेस हो। अगर आप अपने बिजनेस का एक शॉप ओपन करने वाले हो तो ही ये स्टेप आपके लिए इम्पॉर्टेंट है, ठीक है ना। अगर आप खुद का शॉप ओपन करने वाले हो तो वो शॉप आपके टारगेट ऑडियंस के पास होने वाली है, मतलब कि वो शॉप आपके टारगेट ऑडियंस के पास होनी चाहिए। वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन की सर्विस अवेलेबल होनी चाहिए। साथ ही साथ जिस भी लोकेशन पर आप अपनी शॉप ओपन करने वाले हो या फिर ओपन करने चाहते हो वो एकदम मार्केट प्लेस में होना चाहिए, जिससे कि आपकी सेल हाई हो जाए, ठीक है ना। ये भी एक कंपलसरी नहीं है, क्योंकि आप मैन्युफैक्चरिंग करते तो आपके डिस्ट्रीब्यूटर या फिर होलसेलर आप बना लोगे, ठीक है ना। लेकिन अगर आप खुद ही सेल करने वाले हो या फिर खुद ही सेल करते करना चाहते हो, जैसे अगर एक छोटा व्यक्ति है या फिर आ, छोटे स्मॉल व्यापारी होते तो वो खुद ही सेल करना चाहते हैं, ठीक है ना। अगर वो खुद ही सेल करने वाले हैं तो आपको एक शॉप ओपन करना ही पड़ेगा। उस शॉप की जो इंफ्रास्ट्रक्चर होनी चाहिए वो थोड़ा स्पेशियस होना चाहिए, वहाँ पे वेंटिलेशन सर्विस अवेलेबल हो, ड्रिंकिंग फैसिलिटी अवेलेबल हो, इलेक्ट्रिसिटी फैसिलिटी अवेलेबल हो। ये सब कुछ बेसिक फैसिलिटी है जो कि आपको चेकआउट करना होगा अगर आप एक शॉप रेंट पर लेने वाले हो तो। तो ये हो गई बात इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड। अब हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप पर, रिक्रूटिंग स्टाफ। अगर आप इस बिज़नेस को बहुत ही स्मॉल या फिर मीडियम लेवल पर स्टार्ट करने वाले हो तो आपको ज़्यादा स्टाफ की रखने की ज़रूरत नहीं होगी। लेकिन अगर आप इस बिज़नेस को एक बड़े या फिर लार्ज लेवल पर स्टार्ट करने वाले हो तो आपको मिनिमम दो वर्कर तो रखने ही होंगे। उनके मैनर्स अच्छे होने चाहिए, वो स्किल्ड होने चाहिए अपने काम में, ताकि वो अपने कस्टमर को बहुत ही अच्छी सर्विस प्रोवाइड कर सकें। तो इस बातों का आपको ध्यान रखना होगा। उसके बाद हम बात करते हैं प्रमोशन मार्केटिंग की। आप अपने बिजनेस की प्रमोशन मार्केटिंग कैसे करोगे? देखो, प्रमोशन मार्केटिंग एक ऐसा जरिया है जिसकी मदद से आप अपनी सेल्स को बूस्ट कर सकते हो, ठीक है ना। अगर आप अपने लोकल एरिया में प्रमोशन मार्केटिंग करने वाले हो तो आपको पैम्पलेट या फिर विजिटिंग कार्ड को छपवा कर डिस्ट्रीब्यूट करा देना है। लेकिन अगर आप इस बिज़नेस को एक ऑनलाइन बिज़नेस पे ले जाने वाले हो तो आप अपनी खुद की वेबसाइट बनवा सकते हो। आप अपने बिज़नेस की डिजिटल मार्केटिंग कराइए और जो भी आप मैन्युफैक्चरिंग करते हो, जो भी जिस तरीके की भी आप स्लीपर्स को मैन्युफैक्चरिंग करते हो, उसकी एक बाकायदा वीडियो बनाकर आप अपने यूट्यूब पे अपलोड कीजिए, जिससे कि आपके पास कस्टमर की कमी नहीं हो जाएगी। साथ ही साथ आप अपने इस ऑफलाइन सर्विस को ऑनलाइन पे भी लेके जाएं। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, आपको एक वेबसाइट बनवा लेनी चाहिए। जब भी कोई आपके वेबसाइट पर आए तो जो भी नया कस्टमर होगा उसके लिए एक स्पेशल ऑफ़र होना चाहिए और जो रेगुलर कस्टमर है उनके लिए भी अलग से स्पेशल ऑफ़र होना चाहिए। तो ये कुछ बेसिक टिप्स हैं जो कि प्रमोशन मार्केटिंग में यूज़ किए जाते हैं अपने ब्रांड की अवेयरनेस के लिए और अपने सेल्स को बढ़ाने के लिए। तो अब हम बात करते हैं प्रॉफिट इन अ मंथ, एक महीने में कितना प्रॉफिट हो सकता है। देखो, अगर आप इस बिज़नेस को खुद ही मैनेज कर रहे हो तो ये प्रॉफिट आपके लिए है। अगर आप एक पेयर की शीट बनाते हो, उसको कॉस्ट आती है लगभग 45 से 50 रुपए की, ठीक है। नॉर्मल मैं बता रहा हूँ, नॉर्मल शीट, नॉर्मल पेयर अगर स्लीपर आप बनाते हो, एक नॉर्मल स्लीपर का पेयर अगर आप बनाते हो, अगर उसकी कॉस्ट 45 से 55 की आती है या फिर 45 से 50 की आती है, ठीक है ना। अगर आप उसी पेयर को अगर आप मार्केट में सेल करते हो सौ रुपये के हिसाब से, तो आपको जो मार्जिन मिलता है वो लगभग हो जाएगा पचास रुपये का। मतलब कि आप एक पेयर के स्लीपर पर आप पचास रुपये का प्रॉफिट गेन कर रहे हो। अगर आप खुद ही प्रोड्यूस कर रहे हो तो एक दिन में मैक्सिमम सौ यूनिट आप प्रोड्यूस कर ले जाओगे, तो महीने भर में कितना हो गया, तीन हज़ार यूनिट्स। मतलब कि आप एक महीने में तीन हज़ार स्लीपर्स बना लोगे, ठीक है ना। अब जब आप उसको सेल करोगे तो प्रॉफिट कितना आएगा, तीन हज़ार गुणे पचास, तो टोटल हो गया डेढ़ लाख रुपए। मतलब कि अगर आप इस पर मेहनत करें तो आप आसानी से डेढ़ लाख रुपए इजीली कमा सकते हैं, अगर आपका खुद का शॉप है तो। लेकिन अगर आपने बीच में डिस्ट्रीब्यूटर या फिर होलसेलर रखा तो आपकी ये टर्नओवर तो हाई हो जाएगा, लेकिन आपका जो प्रॉफिट है वो थोड़ा कम हो जाएगा, लेकिन जो आपकी सेल्स है वो बहुत ही अच्छी तरीके से बूस्ट हो जाएगी। ठीक, तो ये हो गई बात आप इस बिजनेस से प्रॉफिट कितना कमा सकते हो। अब बात करते हैं इक्विपमेंट्स रिक्वायर के। इस बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए आपको कौन-कौन से इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। पहले तो मशीनरी कंपलसरी है जो कि लगभग आएगा एक लाख बानवे हज़ार तक का। डेस्क पाँच हज़ार अगर आपकी खुद की शॉप है तो। इन्वर्टर बीस हज़ार अगर आपकी खुद की शॉप है तो, नहीं तो आप इस बिज़नेस को घर से भी स्टार्ट कर सकते हो। बिल मशीन पाँच हज़ार, आप इस पर इसकी जगह बिल बुक का भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी बहुत सस्ता पड़ जाएगा। सीसीटीवी कैमरा दस हज़ार, ये ऑप्शनल है। अगर आप अपनी सिक्योरिटी को मेंटेन करना चाहते हो अब और अपनी प्रोडक्टिविटी को मेंटेन करना चाहते हो तो आपको कैमरा लगाना पड़ेगा, जिससे कि आप अपने वर्कर पर भी नज़र रख सको। फैंस नौ हज़ार, चेयर पाँच हज़ार। तो टोटल मिला जुला कर इक्विपमेंट्स में ही लगभग दो लाख छियालीस हज़ार का इनिशियल इन्वेस्टमेंट करना पड़ सकता है। तो अब हम बात करते हैं इन्वेस्टमेंट रिक्वायर के बारे में। इस बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। सिक्योरिटी डिपॉजिट पचास हज़ार। देखो, सिक्योरिटी डिपॉजिट एक ऐसा डिपॉजिट होता है जो रिटर्नेबल होता है। अगर आप कहीं भी शॉप लेने जाओगे तो वो छः महीने की सिक्योरिटी पहले से ही आपसे डिपॉजिट करा लेगा और आपको रेंट देना पड़ेगा दस हज़ार। डिजिटल मार्केटिंग अगर आप कराते हैं तो दस हज़ार। रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा पंद्रह हज़ार। मार्केटिंग कोलेट्रल मतलब जैसे कि बैनर्स हो गए, पैम्पलेट हो गया, विजिटिंग कार्ड हो गया, उसका भी हम लोग मान लेते हैं दस हज़ार। इक्विपमेंट्स दो लाख छियालीस हज़ार।
सैलरी बीस हज़ार अगर आप इस बिज़नेस को बड़े लेवल पे करने वाले हो तो। इलेक्ट्रिसिटी बिल पाँच हज़ार। तो टोटल मिला जुला कर इस बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए आपको तीन लाख छाछठ हज़ार या फिर उससे कम का इन्वेस्टमेंट करना पड़ सकता है, ठीक है ना। अगर आप इस बिज़नेस को मीडियम लेवल पर करने वाले हो तो तीन लाख छाछठ हज़ार का आपका बजट होना चाहिए। तो जैसा कि मैंने बताया, अगर आप इस बिज़नेस को स्मॉल लेवल पर स्टार्ट करने वाले हो तो आपको अस्सी हज़ार से लेके पाँच लाख तक का इन्वेस्टमेंट करना पड़ सकता है। लेकिन अगर आप इस बिज़नेस को लार्ज लेवल पर स्टार्ट करने वाले हो तो आपको पाँच से पंद्रह लाख तक का इनिशियल इन्वेस्टमेंट करना पड़ सकता है। सो थैंक यू एवरीवन. अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सो थैंक यू, धन्यवाद, हैव अ गुड डे।